उसकी आदत थी पुलोवर के आस्तीन खीच के उन में हदेलियां चुपाने की चीक मारते थी तो एक साथ तीन उसकी कॉलर बोन्स के बीच गले पे जहाएं गड़ा होता है वह एक खुपसूरा दिल था अमोल भार्टी अदकारा तबू किसी तारुफ की मोहताज नहीं वो पिछली तीन तहाईयों से बॉलिवूड और मदाहों के दिलों पर राज कर रही है लेकिन अभी तक उन्हें ऐसा कोई जीवन साथ ही नहीं मिला जिसके दिल पर वो हकीकी तोर पर राज कर सके बॉलिवूड में ऐसी कई अदकाराएं हैं जिन्होंने शादी नहीं की लेकिन उनके अफियर्स बहुत मशूर हुए तबू का शुमार भी उन्हीं अदकाराओं में होता है तबू के जिन्दगी की कहानी भी किसी फिल्मी कहानी से कम नहीं भारती मीडिया रिपॉर्स के मताबिक उनकी जिन्दगी में बहुत से लोग आए और वो बहुत से लोगों के साथ रिष्टे में रही लेकिन इसके बावजूद आज तक शादी के बंदन में नहीं बढ़ी तबू 51 बर्सकी हो चुकी हैं लेकिन उन्होंने अभी तक शादी नहीं की तबू की लव स्टॉरिस का जिकर किया जाए तो उनकी जिन्दगी में आने वाले पहले शख्स का नाम संजे कपूर था दोनों ने फिल्म प्रेम के दोरान एक दूसरे को डेट करना शुरू किया संजे कपूर और तबू का ये रिष्टा जादा देर तक काइम नहीं रह सका और जल्दी दोनों अलग हो गए संजे कपूर के बाद तबू का नाम मशूर हदायतकार और प्रोड्यूसर साजद के साथ जोड़ा गया साजद और तबू का अफियर उस वकत शुरू हुआ जब वो अपनी एहलिया दीविया भार्टी के जाने के सदमे में मुब्तला थे तबू और साजद दोनों ने तबीर अर्से तक अपने तालुकात को चुपाई रखा जब उनके अफियर की खबरे मन्जरे आम पर आएं तो कुछ दिनों बाद दोनों ने अलैद की थियार कर ली और दोनों के दर्मयान ब्रेक अप हो गया साजद से ब्रेक अप के बाद साउट के तज़र्बाकार अदाकार नागार्जन तबू की सिंदगी में आए कई मेडिया रिपोर्ट्स में ये दावा किया गया कि तबू का नागारजन के साथ 10 साल से जदा का मौश्का चला नागारजन पहले से ही शादे चुदा थे नागारजन के साथ 10 साल तक तालुकात में रहने के बाद उन्हें एहसास हुआ कि वो अपनी बीबी को नहीं छोड़ सकते इसलिए तब्बू ने खुद को नागारजन से दूर कर लिया तब्बू इस वकत 51 साल की हो चुकी है और इन दिनों अपनी फिल्म बोला की शुटिंग में मसरूफ है इस फिल्म में तब्बू और अजय देवगन फिल्म दिरेश्म 2 के बाद एक बर फिर स्क्रीन पर नजर आने वाले हैं यह जो आने वाट इस बीजा कर दो आने वाले हैं